जी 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 तोड़ा सा पीछे रहती हूँ जी मेरेज तो साथ मेने हो गए हैं मेरी आदिल की जिंदगी बहुत अच्छी चल रही है नो डाउट बट कुछ लोग है मुझे आदिल को जुदा करना चाते हैं मैं आपको नहीं बता सकते हर चीज मीडिया में नहीं होती है मुझे मीडिया ट्राइल नहीं चाहिए आदिल मुझे बहुत प्यार करते हैं मैं आदिल से बहुत प्यार करती हैं तो उनके मैसूर में ही कुछ लोग है जो उनको चड़ा चड़ा के उनको चड़ा चड़ा के उनको वापस मैसुर बुला लेना चाहते हैं उन्हें मैं नहीं बताना चाहती हूँ पैसो का लालच देकर मेरा आदिल कभी किसी पैसो के लालच में नहीं आता क्या नसीब लेकर पैदा हुई हूँ मैं शादी करके भी चैन नहीं है शादी करके भी चैन नहीं है बताईए मुझे नहीं पता हिंदो मुस्लिम का मुझे नहीं मालूम मैं तो अपना घर बसाना चाहती हूँ शादी करना चाहती हूँ लेकिन कुछ लोग आदिल को फोन करकर के, मुझसे जुदा करना चाहते हैं, कहीं के नहीं से मैसूर के लोग है, और वो कौन लोग है मुझे नहीं मालूम है, वो उनको फोन करकर के, पताने हैं, बलेक मेल कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़े हैं, मेरी शरीर पे हेल्थ में आप को नहीं बता सकती क्या हो रहा है मेरा good news में मेरा bad news बन गया है फोटो ले लो प्लीज तो कुछ मैंने पैना निये किसी ने color correction किया होगा मैंने बुर्खा पैना है that is for sure because मेरी शोहर मुस्लिम है तो मेरा फर्स बनता है मैंने Kalma पढ़ा है तो मैरा फर्स बनता है नमाज पढ़ना मैं अपने God को भी प्रे करती हूँ और नमाज भी पढ़ती हूँ मैं Jesus को भी मानती हूँ अल्ला को भी मानती हूँ मुझे से कोई मेरा खुदा रोक नीसकता मैं आप से मैसुर वालों से हाज जोड की निवेदन करती हूँ मुझे और आदिल को जुदा न करें प्लीज मैं कुछ नहीं क्यों मेरी जंदेगी में एक दिन भी चैन का नहीं हो रहा मैसुर वालों मत कर रहा है जो आदिल को जानते हैं मुझे और आदिल को जुदा ना करें फ्लीज आई रिक्वेस्ट उसे भी चैन से जीने दे मुझे भी चैन से जीने दे थैंक यू तो नाम जो थे ना जिनोंने मुझे मेरी ममी के एंजियो के लिए अम्बानी परिवार से ही थे वो लो उनके परिमल परिवार है ना तो उनके भरत भाई करके हैं उनके एंजियो ने मेरी माँ को हेल्प किया है डेफिनेटली बस इतना कहना चोगता है अभी डॉक्टर क्या बोल रहे है अभी मुमी का भी हल्क है साब की मुमी को तो पुरा कैंसर बॉड़ी में फैल गया है